नमस्कार and welcome to Mitra Gyan. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे नॉर्थ इंडिया की सारी रिवरों के बारे में। इन रिवरों के बारे में पढ़ने के लिए हमें इनको तीन भागों में बांटना पड़ेगा। सबसे पहला भाग है सिंधु नदी तंत्र, सेकंड नंबर पे है गंगा नदी तंत्र और थर्ड नंबर पे है ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र। इस प्रकार से हम इन तीनों भागों को एक एक करके कंप्लीट करेंगे और नॉर्थ इंडिया की सारी रिवरों के बारे में हम जानकारी इकट्ठा कर लेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि ड्रेनेज सिस्टम क्या होता है। देखिए, निश्चित चैनलों द्वारा जब वाटर का फ्लो होता है उसी को हम बोलते हैं ड्रेनेज या फिर अपवाह, और इनके जाल को हम बोलते हैं अपवाह तंत्र यानी ड्रेनेज सिस्टम। अब बात करते हैं कि जल ग्रहण क्षेत्र क्या होता है, जिसको हम इंग्लिश में कैचमेंट एरिया कहते हैं। देखिए, वह क्षेत्र जिसमें बरसने वाला जो जल होता है नालों के द्वारा या फिर नदियों के द्वारा किसी जलाशय या समुद्र में पहुंच जाता है, उसी को हम बोलते हैं कैचमेंट एरिया। मान लेते हैं कि बारिश हो रही है, यहाँ पर बारिश हुई है और किसी नाली द्वारा या फिर नदियों के द्वारा ये सारा पानी कहाँ पर जा रहा है, समुद्र के अंदर जा रहा है। तो ये पूरा एरिया है जहाँ से पानी बह के आ रहा है, ये सारा एरिया क्या है, कैचमेंट एरिया, जहाँ से पानी को कैच किया जा रहा है। सेकंड नंबर पे आता है ड्रेनेज बेसिन, जिसको हिंदी में बोलते हैं अपवाह द्रोणी। देखिए, कोई भी नदी है और उसकी एक सहायक नदियाँ भी होती हैं, ठीक है। इस इस पूरे एरिया को हम बोलते हैं ड्रेनेज बेसिन। मान लेते हैं कि ये नदी है, ये जिस एरिया से आ रही है ये हो जाएगा ड्रेनेज बेसिन, लेकिन इसकी कुछ सहायक नदियाँ भी होंगी, उनकी कुछ सहायक नदियाँ भी होंगी, तो उन सबके एरिया को भी हम जोड़ लेंगे इसमें, इसको बोलेंगे ड्रेनेज बेसिन, ठीक है। अब आता है वाटर शेड क्या होता है। देखिए, वाटर शेड को हिंदी में बोलते हैं जल संभर या फिर जल विभाजक। मान लेते हैं कि बारिश हो रही है और यहाँ से इसका पानी सारा इस साइड में आ रहा है और इधर का जो सारा पानी है वो उस साइड जा रहा है, तो ये एक तरह क्या काम कर रहा है, ये एक काम कर रहा है, विभाजक का काम कर रहा है। ये जो लाइन है ये इधर का पानी इधर आ रहा है, उधर का पानी उधर जा रहा है, इसी को बोलेंगे वाटर शेड। देखिए, जो इंडिया है, इंडिया में जो सेवेंटी सेवन, सेवेंटी सेवन परसेंट जो है, सतहत्तर परसेंट जो ड्रेनेज एरिया है, वो जो अपना पानी कहाँ गिराते हैं, वो गिराते हैं बे ऑफ बंगाल में, जिसमें गंगा नदी है, ब्रह्मपुत्र नदी है, ठीक है, महानदी है, कृष्णा नदी है। ये अपना सारा पानी कहाँ गिराते हैं, वेस्ट ऑफ बंगाल में, सेवेंटी सेवन परसेंट। फिर बचता है ट्वेंटी थ्री परसेंट, ये अपना पानी गिराते हैं अरब के सी में, ठीक है। और कौन कौन सी नदी आती है इसमें, एक तो सिंधु नदी जिसके बारे में हम अभी पढ़ेंगे, नर्मदा, तापी, माही और पेरियार, और भी कुछ नदियां हैं जो अपना पानी कहाँ गिराती हैं, वेस्ट में गिराती हैं। बाकी सेवेंटी सेवन जो परसेंट जो नदियां हैं वो अपना सारा पानी कहाँ गिराती हैं, ईस्ट में गिराती हैं।
अब बात करते हैं नदियों की। अगर भारत की नदियों के बारे में पढ़ना हो तो हमें इसे दो भागों में बांटना पड़ेगा, ठीक है। मान लेते हैं कि यहाँ पर एक लाइन खींच लेते हैं ऐसे इस प्रकार से। जो ऊपर वाली नदियाँ होंगी उनको हम बोलेंगे हिमालय की नदियाँ, और जो साउथ की नदियाँ होंगी उसको हम बोलेंगे प्रायद्वीपीय भारत की नदियाँ। अगर हम हिमालय की नदियाँ की बात करते हैं तो इसको भी हम तीन भागों में बांट सकते हैं। सबसे पहले आता है सिंधु नदी तंत्र, जो जिसको आप यहाँ पे देख सकते हैं। सेकंड नंबर पे आता है गंगा नदी नदी तंत्र, जिसको आप इस एरिया में देख सकते हैं। थर्ड नंबर पे आता है ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र, जिसको आप इस एरिया में देख सकते हैं। लेकिन इस वीडियो में हमको पढ़ना है सिंधु नदी तंत्र, यानी हमारा सारा फोकस इस एरिया पे होगा, यानी नॉर्थ और वेस्ट के एरिया पे हमारा सारा फोकस होगा आज की इस वीडियो में। थोड़ी बात कर लेते हैं कि जो हिमालय की जो नदियाँ होती हैं उसके अंदर क्या खासियत होती है। सबसे पहली बात, ये जो नदियाँ होती हैं ये बारहमासी होती हैं, यानी साल भर बहती रहती हैं, इनका पानी खत्म नहीं होता, कम हो जाता है, बढ़ भी जाता है लेकिन खत्म नहीं होता। कारण क्या है? कारण ये है कि बर्फ जो होते हैं वहाँ के वो पिघलते रहते हैं और वहाँ पे वर्षा भी होती रहती है, जो किस फॉर्म में होती है? बर्फ के फॉर्म में होती है। उसके बाद जो ये नदियाँ होती हैं, जो हिमालय की नदियाँ होती हैं, वो बहुत सारे गाज बनाती हैं, वी आकार की घाटी बनाती हैं, ठीक है, ऐसे आकार की घाटी बनाती हैं। इसके ऊपर हमने अलग से एक वीडियो बना रखी है रिवर टोपोग्राफी के ऊपर, इसको आप देख लेंगे। मैं इसका जो लिंक है आई बटन पे दे दूंगा ऊपर में, ठीक है। अब जो हिमालय नदियाँ होती हैं, इन नदियों का जो रास्ता होता है वो टेढ़ा मेढ़ा होता है, लेकिन जब ये मैदानी क्षेत्र में अपने आप को बह, बहती हैं तो वहाँ पे ये एक सर्पकार रूप ले लेती हैं इस तरह से, ठीक है, मैदानी एरिया में। बाकी जो पहाड़ी एरिया होता है, पर्वतीय एरिया होता है, वहाँ पर ये डायरेक्ट टेढ़ी मेढ़ी आती रहती है। ऐसे ये कोसी नदी है जिसको बिहार का शोक कहते हैं, क्योंकि ये बहुत ऊपर से आती है, बहुत सारा पानी लेके आती है, जिसकी वजह से बिहार में हर साल बाढ़ आती रहती है। अब बात करते हैं सिंधु नदी तंत्र की, जिसके बारे में हमें आज पढ़ना है। सिंधु नदी तंत्र में मुख्य रूप से पांच नदियां हैं, जिसमें सबसे पहले है सिंधु नदी, सेकंड नंबर पे है झेलम नदी, थर्ड पे है चेनाब, फोर्थ पे है रावी और फिर है सतलज। और इसी की एक छोटी सी सहायक नदी है ब्यास नदी, ठीक है। तो ये आपके हो गए पांच नदियां और एक छोटी सी नदी हो गई ब्यास नदी। टोटल हो गए छह नदियां, छह रिवर्स। सबसे पहले बात करेंगे सिंधु नदी की, जिसको आप देख पा रहे हैं, ये यहां से लेके इतना बड़ा एरिया है जो आपको तीन देशों के अंदर देखने को मिलेगी। सबसे पहले चाइना, यानी ये जो तिब्बत का एरिया है, उसके बाद भारत, जम्मू एंड कश्मीर, उसके बाद पाकिस्तान। वन टू थ्री। एरिया की अगर बात करते हैं तो टोटल एरिया है ग्यारह लाख पैंसठ हजार किलोमीटर स्क्वायर। लेकिन अगर इंडिया की बात करते हैं तो इंडिया में इसका जो एरिया है वो कम है, वो तीन लाख इक्कीस हजार समथिंग समथिंग आपको मिलेगा। लंबाई की बात करते हैं तो लंबाई है इसकी 2880 किलोमीटर पूरी, यानी सिर्फ भारत भारत की बात नहीं कर रहा मैं, तिब्बत से लेके पाकिस्तान के तक की इसकी जो लंबाई है वो है 2880 किलोमीटर। ये सेकंड नंबर पे आती है, ठीक है। और भारत में इसकी लंबाई कितनी है? भारत में इसकी लंबाई है 1114 किलोमीटर। जो अगर हिमालय <clears throat> नदियों की बात करते हैं तो हिमालय नदियों में सबसे पश्चिम में नदी आपको देखने को मिलती है, ये सिंधु नदी। देख पा रहे होंगे, ये जो नदी है आपको सबसे पश्चिम में देखने को मिलती है। लंबाई की बात करते हैं तो सबसे पहले नंबर पे आती है ब्रह्मपुत्र नदी, उनतीस सौ किलोमीटर, इतनी लंबी है ये। सेकंड नंबर पे है सिंधु नदी, 2880 किलोमीटर। फिर थर्ड नंबर पे है गंगा नदी, पच्चीस सौ पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर, जो कहाँ बहती है? भारत में बहती है। भारत की सबसे लंबी, भारत में सबसे लंबी नदी कौन सी है? वो है गंगा। और भारत की कौन सी है? उनतीस सौ किलोमीटर वाली ब्रह्मपुत्र नदी। फिर उसके बाद आता है सतलज नदी पंद्रह सौ। फिर है गोदावरी, जो आपको देखने को मिलेगी कहाँ पे? साउथ साइड में। यह दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी है, चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर के हिसाब से। फिर आता है यमुना नदी, तेरह सौ पिचासी किलोमीटर। ये आप देख सकते हैं। अब बात करते हैं जो सिंधु नदी है वो कहाँ से निकलती है। सबसे पहली बात, वो चाइना के तिब्बत से निकलती है। तिब्बत में कहाँ से निकलती है तो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा कैलाश पर्वत। ये जो एरिया आपको दिख रहा है ये वाला, ये क्या है? ये है कैलाश पर्वत, ठीक है, जो हिमालय का ही एक भाग हैगा। कैलाश पर्वत, कैलाश पर्वत में, कैलाश पर्वत की श्रेणी में एक बोखुरचू नाम से एक क्या है, हिमनद है, ठीक है, जो कहाँ पर आपको देखने को मिलेगा? मानसरोवर झील के पास। वहां से ये नदी निकलती है। और कितनी ऊंचाई पर है ये? चार हजार एक सौ चौंसठ मीटर की ऊंचाई पर है समुद्र तल से। और तिब्बत में इसको बोलते हैं शेरमुख, ठीक है, तिब्बत में क्या बोलते हैं इसको? शेरमुख बोलते हैं सिंधु नदी को। अब जैसे ही तिब्बत से निकलती है वो भारत में एंटर करती है तो वो क्या करते हैं, दो पर्वत श्रेणी है जिसके बीच में इसको ये बहती है। सबसे ऊपर कौन सी है, है? सबसे ऊपर कौन सा है? काराकोरम पर्वत श्रेणी, और नीचे है लद्दाख पर्वत श्रेणी। इन दोनों के बीच में ये बहती है।
देख पा रहे हैं आप, ये ये इंडस रिवर है, सिंधु रिवर, इसके ऊपर है, ठीक है, काराकोरम, और इसके नीचे है लद्दाख श्रेणी। इन दोनों के बीच में ये बहती है। इसकी बहुत सारी सहायक नदियां भी हैं, ठीक है। अगर सहायक नदियां की बात करते हैं तो अगर आप राइट साइड में देखेंगे, इसकी राइट साइड में, यानी इस तरफ से ये आ रही है तो इसका राइट साइड ये वाला होगा, ऊपर वाला हिस्सा होगा। तो यहाँ पर आपको बहुत सारी नदियाँ देखने को मिलेंगी। जैसे यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी सियोक रिवर, ठीक है। फिर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी गिलगिट रिवर, ठीक है, हुंजा देखने को मिलेगी आपको, नुब्रा देखने को मिलेगी। तो ये सारी नदियाँ आपको इसके राइट साइड में देखने को मिलेंगी, जो कहाँ से निकलती हैं, हिमालय से ही निकलती हैं। इसमें सियोक हो गई, गिलगिट हो गई, जास्कर हो गई, हुंजा हो गया, नुब्रा हो गया, सिंगर हो गई, गास्टिंग हो गई, द्रास हो गई। ये सारी नदियां हैं जो हिमालय से निकलती हैं और आके सिंधु में मिल जाती हैं। कुछ और भी रिवर हैं जो इसके राइट साइड में मिलती हैं, लेकिन जो ये रिवर है जैसे सियोक हमने बात कर ली, गिलगिट, ठीक है, काबुल, कुर्रम और गोमल, ये कहाँ कहाँ पर है तो आप देख पाएंगे, हम बता चुके हैं आपको, सियोक यहाँ पर है, गिलगिट आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, काबुल आपको देखने को यहाँ पर मिलेगी, ठीक है। फिर आता है कुर्रम, तो कुर्रम ये ये रिवर है। फिर आता है गोमल, तो ये है रिवर गोमल। ये सारी आपको देखने को मिलेंगी कहाँ पर, राइट साइड में सिंधु नदी के। ये जो नदियां हैं जो हमने आपको ये बताया यहाँ पर, जैसे कि गोमल हो गया, कुर्रम हो गया, काबुल हो गया, ये सारी नदियां निकलती हैं सुलेमान माउंटेन से, जो आपको यहाँ पे देखने को मिलता है पाकिस्तान के अंदर। सहायक नदियां और भी हैं सिंधु नदी की, जैसे ब्यास नदी, चिनाब, गार नदी, गिलगिट, गोमल, हुंजा, ये सारी नदियां हैं जिनको आप देख सकते हैं। उसके बाद जो सिंधु नदी है वो अपना पानी गिरा देती है अरब के सी में, जो कहाँ से गिराती है, ये है कराची। कराची के वेस्ट साइड से यहाँ पर ये अपना पानी गिरा देती है अरब की खाड़ी में, ठीक है। अब बात करते हैं सेकंड नदी यानी झेलम की। देखिए हमने सिंधु नदी की बात कर ली है, अब अब बात करेंगे झेलम नदी की। ये निकल कहाँ से रही है, देखिए ये निकल रही है जम्मू एंड कश्मीर से, ठीक है। जम्मू कश्मीर में कहाँ से निकल रही है, कश्मीर की, ठीक है, कश्मीर घाटी से निकल रही है ये, ठीक है, कश्मीर घाटी से निकल रही है। लेकिन कश्मीर घाटी में कहाँ से निकल रही है, देखिए कश्मीर घाटी में एक पर्वत श्रेणी है जिसको बोलते हैं पीर पंजाल पर्वत श्रेणी। उसके अगर आप नॉर्थ साइड में देखेंगे तो ये यहाँ से निकलती है। यहाँ पर एक झरना है जिसको बोलते हैं वेरीनाग झरना, यहाँ से ये नदी निकलती है, झेलम नदी। उसके बाद यहाँ से निकलने के बाद ये जाती है पाकिस्तान में, पाकिस्तान के अंदर बहती है। उसके बाद एक ऐसा पॉइंट आएगा ठीक है, जहाँ पर ये चेनाब नदी से मिल जाएगी। और कहाँ पे मिलती है? वो मिलती है झंग में, झंग के आसपास ये पाकिस्तान में चेनाब से मिल जाएगी। और ये झंग क्या है? झंग वहाँ का एक जिला है, पाकिस्तान का डिस्ट्रिक्ट है। ठीक है, अब बात करते हैं चिनाब नदी की। हमने इंडस की बात कर ली, ठीक है, झेलम की बात कर ली, अब हम बात करेंगे चिनाब नदी की। अब ये देखिए ये निकल कहाँ से रही है? ये निकल रही है हिमाचल प्रदेश के, हिमाचल प्रदेश से निकल रही है। ठीक है, अगर बात करते हैं सिंधु नदी के हिसाब से तो ये सिंधु नदी की सबसे बड़ी एक सहायक नदी है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये यहाँ से बहती हुई आ रही है। ठीक है, तो ये बहुत बड़ी नदी है और ये दो सरिताओं से मिलके बनती है। एक का नाम होता है चंद्रा और दूसरा का नाम होता है भागा। यहाँ पर देख पा रहे हैं आप, एक ये है और एक ये है, चंद्रा और भागा, इसीलिए इसको बोलते हैं चंद्रभागा, नाम दे दिया गया है चंद्रभागा। ठीक है, और भारत में ये कितनी दूर तक बहती है? 1180 किलोमीटर तक। फिर हम बात करते हैं रावी नदी की। हमने बात कर ली इंडस की, झेलम की, चिनाब की, अब हम बात करेंगे रावी नदी की। सबसे पहले देखेंगे कि ये किस राज्य से निकल रही है। ये भी निकल रही है हिमाचल प्रदेश से। ठीक है, हिमाचल प्रदेश से ये भी निकल रही है। हिमाचल प्रदेश में कहाँ से निकलती है तो आप एक देख पाएंगे यहाँ पर रोहतांग पास हैगा ये रहा, ठीक है, इसके आसपास से ये निकलती है रावी नदी। उसके बाद यहाँ से निकलने के बाद ये जाके पाकिस्तान के अंदर बहती है। उसके बाद चेनाब नदी के अंदर ये मिल जाती है। कहाँ पर? सराय सिंधु के आसपास में चेनाब नदी के अंदर मिल जाती है। अब बात करते हैं व्यास नदी की। ठीक है, ये है व्यास नदी। ये नदी भी हिमाचल प्रदेश से ही निकल रही है। यानी हमने देखा कि हिमाचल प्रदेश से तीन नदियां निकलती हैं। सबसे पहले है चेनाब, फिर है रावी, फिर है व्यास। ये तीन नदी निकल, निकलती हैं हिमाचल प्रदेश से। ये 4000 मीटर की ऊंचाई से निकलती है और ये नदी भी रोहतांग दर्रे के आसपास से ही निकलती है, व्यास कुंड से। ठीक है, रोहतांग जो दर्रा है उसके पास में ही एक व्यास कुंड है, वहां से यह नदी निकलती है, व्यास नदी। वहां से निकलने के बाद यह पंजाब के मैदानों में प्रवेश करती है, जहां पर हरिके वेटलैंड है, वहां पर ये सतलुज नदी के अंदर मिल जाती है। ये है सतलुज रिवर, देख पा रहे होंगे यहाँ पे। ये हिमाचल से निकलती है और पंजाब में आती है और यहाँ पर एक हरिके बैराज है, यहाँ पर मिल जाती है। और यहीं से ही हमने क्या निकाल रखी है, हैं? भारत की सबसे बड़ी क्या कैनल, भारत की सबसे बड़ी कैनल इंदिरा गांधी कैनल, जो हमने यहाँ से ही निकाल रखी है, इन दोनों के संगम के स्थल से ही। उसके बाद जो ब्यास नदी है इसकी खास बात है कि यह पाकिस्तान में नहीं बहती। तो सिंधु नदी तंत्र के अंदर एकमात्र ऐसी नदी है जो भारत में ही बहती है मुख्य रूप से, ठीक है। अब बात करते हैं सतलुज रिवर की। तो सबसे पहली बात कि ये निकलती कहाँ से है, तो ये भारत के किसी भी राज्य से नहीं निकलती, क्योंकि यह चाइना के तिब्बत से निकलती है। चाइना के तिब्बत से कहाँ निकलती है, देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि कैलाश आपको दिख रहा है, कैलाश माउंटेन, ठीक है, ये है कैलाश माउंटेन। तो ये यहाँ से निकल रही है लगभग 4555 मीटर की ऊंचाई में। मानसरोवर के पास में ही एक राक्षस ताल के नाम से एक जगह है जहां से ये निकलती है। इसको वहां पे लोकचैन खंबाब कहते हैं। क्या बोलते हैं? लोग चैन खंबाब। ये कहाँ से निकलती है? कैलाश के पास में ही जो मानसरोवर झील है उसके यहाँ पर राक्षस ताल से निकलती है। उसके बाद जब ये प्रवेश करती है हिमाचल प्रदेश में इसका प्रवेश होता है, और किस दर्रे से होता है तो शिपकिला दर्रा एक नाम हैगा, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये है शिपकिला दर्रा। यहाँ से ये प्रवेश करती है भारत में, भारत के हिमाचल प्रदेश में। ये एक पूर्ववर्ती नदी है, ठीक है। भारत में प्रवेश करने से पहले ये तिब्बत के अंदर लगभग 400 किलोमीटर यात्रा तय करके आती है। यह मुख्य रूप से इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इसी नदी के ऊपर भाखड़ा और नांगल बांध यानी परियोजना जो, जो है उसको बनाया गया है, ठीक है। ये एक नहर तंत्र है। हमने आपको पहले बताया कि जो सतलुज नदी है जब जहाँ पर व्यास मिलती है, जैसे कि ये है सतलुज नदी और ये है व्यास, ये पंजाब में मिलते हैं हरिके पे, हरिके के पास। यहाँ से ही इंदिरा गांधी कैनल निकलती है। उसके बाद ये सारी नदियाँ, सिंधु नदी जो यहाँ से आ रही है, उसके बाद सतलुज नदी जो यहाँ से आती है, इन सारा पानी को यानी रावी, चिनाब, झेलम, इन सब के पानी को सतलुज अपने साथ लेके आती है और मिठानकोट, पाकिस्तान के मिठानकोट में जाके सिंधु में मिल जाती है। सिंधु में मिलने के बाद ये आते हैं और अपना गंगा नदी के बारे में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
गंगा भारत की सबसे महत्वपूर्ण नदी है, लेकिन ये भारत की सबसे महत्वपूर्ण नदी क्यों है? सबसे पहली बात कि जो गंगा नदी है वो भारत की सबसे लंबी नदी है। दूसरी बात, गंगा और जो इसकी सहायक नदियां हैं जो एरिया एक्वायर करती हैं वो भारत में सबसे ज़्यादा है। तीसरी बात, जो गंगा नदी है उसकी धार्मिक आस्थाएं, लोगों की जो भावनाएं हैं गंगा नदी के साथ बहुत ज़्यादा जुड़ी हुई हैं। भारत और बांग्लादेश, इन दो देशों में जो गंगा नदी है वो बहती है। तो टोटल जो इसकी लेंथ है वो है 2525 किलोमीटर। ठीक है, कितनी लेंथ है इसकी? 2525 किलोमीटर, भारत और बांग्लादेश दोनों को मिला के। उत्तराखंड से ये निकलती है, हिमालय से होती हुई, ठीक है, फिर यूपी में, बिहार में, थोड़ा बहुत झारखंड में भी, और पश्चिम बंगाल, उसके बाद यह एंटर करती है बांग्लादेश में। इस पूरे एरिया को यह सिंचित करती हुई जाती है और कुछ न कुछ अपना योगदान देती हुई जाती है। अगर बात करते हैं सबसे लंबी नदी की, तो इंडिया के अंदर जो नदी बहती है उसका नाम है ब्रह्मपुत्र, जो सबसे बड़ी है, 2900 किलोमीटर लंबी है, सबसे पहले नंबर पे आती है। लेकिन ये टोटल एरिया है इसका, क्योंकि ये निकलती कहाँ से है? यहाँ से निकलती है लगभग, और तिब्बत में होते हुए फिर ये आती है भारत के अंदर। बहुत ही थोड़ा एरिया जो भारत के अंदर पड़ता है, इसीलिए इसको सबसे लंबी नदी भारत के अंदर नहीं कहा जा सकता। सबसे लंबी नदी है क्योंकि ये भारत के अंदर भी बहती है, लेकिन सारा एरिया भारत में नहीं आता, बहुत ज़्यादा एरिया तिब्बत में ये बहती है। सेकंड नंबर पे आता है सिंधु नदी। ये सेकंड नंबर पे आती है लंबाई के मामले में, ये भी इसी के आसपास से निकलती है, लेकिन ज़्यादा जो एरिया है इसका वो पाकिस्तान में और थोड़ा बहुत एरिया तिब्बत में भी हमें देखने को मिलता है। बहुत ही कम एरिया जो होता है इसका, यानी जो बहुत ही कम ये भारत में बहती है। इसीलिए जो गंगा रिवर है वह नंबर वन पे आती है लंबाई के मामले में, क्योंकि यह भारत में ही बहती है। यहाँ उत्तराखंड से ये चालू होती है, फिर जाती है यूपी में, फिर बिहार में, थोड़ा बहुत झारखंड में, फिर वेस्ट बंगाल में चली जाती है और इसी की एक शाखा बांग्लादेश में चली जाती है। तो लंबाई के हिसाब से अगर हम देखें तो भारत की सबसे जो लंबी नदी है वो कौन सी है? वह है गंगा नदी। ठीक है, टोटल लेंथ आपकी हम इसको बता चुके हैं 2525 किलोमीटर है। इसमें आपको लगभग उत्तराखंड में 110 किलोमीटर दिख जाएगा, यूपी में 1450, बिहार में 445 किलोमीटर, वेस्ट बंगाल में 520 किलोमीटर। उसके बाद ये एंटर करती है कहाँ पे, बांग्लादेश में। देखिए जो गंगा नदी है वो देश की प्राकृतिक संपदा तो है ही, लेकिन इसके अंदर जन जन की भावनात्मक आस्था का भी आधार है। यानी जो लोग हैं बहुत ही जुड़ाव है गंगा नदी के साथ। लोग गंगा नदी को माता के रूप में देखते हैं, देवी के रूप में पूजते हैं, ठीक है, क्योंकि इसका हमारे जो हिंदू धर्म है, जो हिंदू लोग हैं, उनके लिए ये बहुत पवित्र माना जाता है का, काफ़ी लंबे समय से, और इसको बहुत शुद्ध बोला गया है कि ये नदी हमेशा शुद्ध रहती है। इसके अंदर स्नान करने से लोगों के पाप धुल जाते हैं। आपने देखा होगा जब किसी की डेथ होती है तो बोला जाता है कि इनके मुंह के अंदर कुछ बूंदें गंगा जल की डाल दीजिए, जिससे इनको मोक्ष प्राप्त होगा। जब हमारे पास किसी के अवशेष होते हैं, किसी मृत आदमी के या फिर किसी व्यक्तियों के, तो उनको कहा जाता है कि जाके गंगा में इसको बहा दो या फिर यमुना नदी में बहा दो, क्योंकि यमुना नदी जाके कहाँ कहाँ मिलती है, गंगा में ही मिलती है। इसीलिए इसके बहुत सारे धार्मिक और भावनात्मक इसके जुड़ाव हैं लोगों के साथ। और वैज्ञानिक भी इसे मानते हैं कि जो गंगा का पानी है, गंगा का जो जल है, वो बहुत ही क्या है, शुद्ध है। वैज्ञानिकों का मानना है कि इस नदी के जल में बैक्टीरियो बैक्टीरियोफेज बैक्टीरियोफेज नाम का एक क्या होता है, विषाणु होता है, जो इसके अंदर जीवाणुओं और अन्य अन्य जो हानिकारक जो सूक्ष्म जीव होते हैं उनको जीवित ही रहने नहीं देता। जब ये जीवाणु और अन्य जो हानिकारक सूक्ष्म जीव हैं, जब वो जीवित ही नहीं रहेंगे तो जो गंगा का जो पानी है वो क्या होगा, बहुत ही शुद्ध होगा, बहुत ही अच्छा होगा, ठीक है। ये वैज्ञानिक मानते हैं और हमारी धार्मिक जो आस्थाएं हैं वो तो अलग हैं ही। देखिए जो इंडिया के अंदर जो गंगा बहती है उसका लगभग 2071 जो किलोमीटर है वो कहाँ बहती है, भारत के अंदर बहती है। उसके बाद वो पहुंच जाती है बांग्लादेश के अंदर बहने के लिए, और लगभग 10 लाख किलोमीटर स्क्वायर का एरिया ये क्या करती है, ऑक्यूपाइड करती है गंगा रिवर, ठीक है। और इतने सारे एरिया को ये क्या करती है, उपजाऊ बना के रखती है, एक मैदानी रूप बना के रखती है। यह भारत का सबसे बड़ा अपवाह तंत्र भी है। जैसा कि आप, आपको हमने दिखाया कि जो नॉर्थ इंडिया है लगभग लगभग वहाँ पे गंगा आपको देखने को मिल ही जाती है किसी ना किसी रूप में। इसमें जो मछलियाँ हैं और जो सांप हैं उनकी आपको अनेक प्रजातियाँ मिल जाएंगी देखने के लिए, लेकिन इसके अंदर मीठे पानी वाली जो दुर्लभ डॉल्फिन होती है वो भी देखने को मिल जाती है गंगा नदी के अंदर। देखिए जो डॉल्फिन होती है उसकी दो प्रजातियां आपको गंगा नदी के अंदर मिल जाएंगी। पहली कौन कौन सी है? पहली है गंगा की डॉल्फिन, जिसको गंगा डॉल्फिन ही बोलते हैं, और दूसरी है इरावती डॉल्फिन। ठीक है, अब डॉल्फिन तो आपको देखने को मिलेगी, लेकिन जो गंगा नदी है इसके अंदर आपको शार्क देखने को भी मिलती है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये फोटो, ये शार्क की फोटो है। ठीक है, और इसमें बहते हुए पानी में पाई जाने वाले शार्क के कारण विश्व के वैज्ञानिक काफ़ी रुचि रखते हैं, क्योंकि बहते जो गंगा का पानी है वो कैसा है, बहता हुआ पानी है, और इसके अंदर भी हमें शार्क देखने को मिलती है। अब जैसा कि मैंने आपको बताया, इतने बड़े एरिया में जो गंगा का पानी है वो क्या करता है, सिंचाई का काम करता है। और भी बहुत सारे काम होते हैं, जैसे कि कृषि के अंदर बहुत ही ज़्यादा योगदान है गंगा रिवर का और उनकी सहायक नदियों का भी। पर्यटन भी इससे बहुत ज़्यादा विकसित हो रहा है, बहुत सारे खेल किए जाते हैं इसके अंदर। ठीक है, और उद्योगों के विकास में भी बहुत महत्वपूर्ण योगदान देती है अपने पानी के द्वारा। उसके बाद जो नदियों के तट पे जो शहर बसे हुए हैं उनकी जल की पूर्ति भी गंगा नदी करती है। अब जो गंगा रिवर है उसके इतने सारे जो धार्मिक जुड़ाव हैगा, इसीलिए गंगा नदी के किनारे पर या फिर तटों पर धार्मिक स्थल बनाए गए हैं और बहुत सारे तीर्थ स्थल भी हैं जो भारतीय सामाजिक व्यवस्था के विशेष अंग बन चुके हैं, जैसे कि ऋषिकेश, हरिद्वार, गंगोत्री और वाराणसी। अब इसके ऊपर बहुत सारे पुल बनाए गए हैं जिससे आवागमन जो होता है, आना और जाना, वो आसान हो पाता है, हो पाता है। ठीक है, बहुत सारे बांध बनाए गए हैं जिससे बिजली की पूर्ति की जाती है, पानी की पूर्ति भी की जाती है और कृषि में सिंचाई की व्यवस्था भी होती है। बहुत सारी नदी परियोजना चलाई जा रही हैं। ठीक है, तो ये सारे काम हो रहे हैं कहाँ पे, गंगा नदी के ऊपर और गंगा नदी के द्वारा। अब हम बात करते हैं कि गंगा नदी कहाँ से निकलती है। ठीक है, इसके अंदर कौन-कौन सी नदियाँ मिलती हैं, इन सारी बातों के हम बात करते हैं। देखिए, अगर हम उत्तराखंड में देखते हैं तो उत्तराखंड में आपको एक ग्लेशियर देखने को मिलेगा जिसको हम बोलते हैं गंगोत्री ग्लेशियर। यहाँ से एक नदी निकलती है जिसको बोलते हैं भागीरथी नदी। मेनली इसी को हम बोलते हैं गंगा रिवर। इसी भागीरथी नदी को हम क्या बोलते हैं, गंगा रिवर। लेकिन इसका नाम क्या है, अभी भागीरथी ही है, जब तक ये यहाँ पे नहीं आ जाती। अब होता क्या है, देखिए एक और ग्लेशियर है सतोपंथ। ठीक है, सतोपंथ ग्लेशियर से दो नदियां निकलती हैं, एक है ढोली गंगा और एक है विष्णु गंगा। ये कौन सी नदी है, ये है विष्णु गंगा और ये है ढोली गंगा।
अब ये दोनों नदियां इस जगह पे मिलती हैं। जब दो नदियां आपस में मिलती हैं उसको बोलते हैं प्रयाग, ठीक है। अब यहाँ पर विष्णु गंगा और ढोली गंगा मिल गई हैं और इसका हमने नाम बोल दिया है विष्णु प्रयाग। तो विष्णु प्रयाग पे दो नदी मिली, ढोली गंगा और विष्णु गंगा। क्योंकि जो ढोली गंगा थी उसका जो गहराई थी और जो विष्णु गंगा थी उसकी जो गहराई थी वो दोनों क्या थी, सेम थी। इसीलिए नाम रखने में कंफ्यूजन हो गया कि अब इसको विष्णु गंगा कहा जाए या ढोली गंगा कहा जाए, इसीलिए इसका नाम ही चेंज कर दिया गया। अब इसको बोला गया अलकनंदा, ठीक है। अब अलकनंदा आगे की ओर बढ़ती हैं तो उसके बाद यहाँ पर एक नदी और है नंदाकिनी, ये आती हैं यहाँ से और ये भी इसके अंदर मिल जाती हैं। किसके अंदर? अलकनंदा के अंदर। लेकिन यहाँ पर गहराई जो थी वो अलकनंदा की ज़्यादा थी और नंदाक नंदाकिनी की कम थी, इसीलिए इसका नाम सेम ही रखा गया, नाम में कोई चेंज नहीं किया गया, अलकनंदा ही रहा, ठीक है। और इस प्रयाग को कहा गया नंद प्रयाग क्योंकि इसके अंदर नंदाकिनी मिली थी। उसके बाद थोड़ी सी और आगे आती है अलकनंदा, तो इसके अंदर पिंडारी या फिर पिंडार नाम से नदी मिलती है, ठीक है। इस प्रयाग को बोलते हैं कर्ण प्रयाग। क्या बोलते हैं? कर्ण प्रयाग। उसके बाद अलकनंदा और आगे बढ़ती है तो एक नदी और है मंदाकिनी। देखिए ये नंदाकिनी थी, उसके बाद कौन सी मिलेगी? मंदाकिनी। मंदाकिनी जब मिलती है तो इस प्रयाग को बोलते हैं रुद्र प्रयाग। यहां पर भी सेम क्या होता है, अलकनंदा आगे की ओर चलती है। उसके बाद जब अलकनंदा और भागीरथी का संगम होता है, ठीक है, अलकनंदा और जब भागीरथी का संगम होता है इसको बोलते हैं देव प्रयाग। क्योंकि भागीरथी और अलकनंदा जो रिवर है इन दोनों की गहराई सेम थी, इसीलिए इनका नाम चेंज कर दिया गया और यहाँ से इसका नाम क्या पड़ता है, गंगा नाम पड़ता है, ठीक है। भागीरथी को ही क्या बोलते हैं, गंगा बोलते हैं। और जब भागीरथी और अलकनंदा जब मिलती हैं देव प्रयाग पर, तब यहाँ से इसका नाम क्या पड़ जाता है, गंगा पड़ जाता है। उसके बाद ये पहुंचते हैं हरिद्वार के पास। अभी तक क्या हो रहा है कि ये सारा काम कहाँ पे हो रहा है, ये सारा काम हो रहा है उत्तराखंड के अंदर, ठीक है। उत्तराखंड के अंदर सारा एरिया कौन सा है, पहाड़ी एरिया है। अभी तक हम पहाड़ी एरिया की बात ही कर रहे हैं। जैसे ही हरिद्वार पहुंचती है Ganga River, इससे 100 किलोमीटर 100 किलोमीटर आगे से मैदानी एरिया चालू हो जाता है, ठीक है। अब हमने कितने प्रयाग देखे यहाँ पे, हमने पांच प्रयाग देखे। एक था विष्णु प्रयाग, नंद प्रयाग, कर्ण प्रयाग, रुद्र प्रयाग और देव प्रयाग। इन पांच प्रयाग को पंच प्रयाग कहा जाता है। अगर आपने नाम ध्यान नहीं किए हैं तो नाम ध्यान कर लीजिए। जहां पर ढोली गंगा और विष्णु गंगा मिलती है उसको बोलते हैं विष्णु प्रयाग। जहां पर नंदाकिनी और अलकनंदा मिलती है उनको बोलते हैं नंद प्रयाग। जहां पर अलकनंदा और पिंडार मिलती है उसको बोलते हैं कर्ण प्रयाग। जहां पर अलकनंदा और मंदाकिनी मिलती है उसको बोलते हैं रुद्र प्रयाग। और जहां पर भागीरथी और अलकनंदा मिलती है उसको बोलते हैं देव प्रयाग। तो ये था बेसिक स्ट्रक्चर जो आपने अभी तक देखा। इसके आगे भी बहुत सारी चीज़ें हैं। देखिए जो भी हमने चीज़ें देखी वो सब हमने कहाँ पे देखी? उत्तराखंड के अंदर। जो भी आपने पांच प्रयाग अभी देखे वो कहाँ पर है? उत्तराखंड के अंदर ही है। ठीक है, गंगोत्री से जब भागीरथी निकलती है तो ये सारे प्रयाग हो जाते हैं कहाँ पे? उत्तराखंड के अंदर ही। अब देखिए बात करते हैं दोबारा से कि गंगोत्री के बारे में। देखिए जो उत्तराखंड है, उत्तराखंड को दो भागों में बांटा गया है। जो छोटा भाग है वो है कुमायूं और जो बड़ा भाग है उसको बोलते हैं गढ़वाल। अब जो गढ़वाल का जो एरिया है ये ज़्यादा ही कैसा एरिया है? पर्वतीय एरिया है, जहाँ पर बहुत सारी आपको बर्फों के पहाड़, ग्लेशियर्स देखने को मिलेंगे। ठीक है, इसी ग्लेशियर के, इसी ग्लेशियर में से एक ग्लेशियर है गंगोत्री ग्लेशियर, जिसके बारे में हमने आपको भी बताया था। ये कहाँ पर आपको देखने को मिलेगा? गोमुख के पास देखने को मिलेगा। इसी ग्लेशियर से गंगा नदी निकलती है। अब पंच प्रयाग के बारे, बारे में हमने आपको बताया। उसके बाद क्या होता है, ये सारा एरिया कब होता है, सारा काम कितने किलोमीटर में होता है? 200 किलोमीटर में लगभग हो जाता है। उसके बाद ऋषि, ऋषिकेश से होते हुए हरिद्वार से 100 किलोमीटर दूर में जो गंगा नदी है पहली बार मैदान में प्रवेश करती है। ठीक है, अब जैसे ही प्रवेश कर जाती है मैदान में तो अब आ जाता है कौन सा एरिया? अब आ जाता है यूपी, क्योंकि उत्तराखंड यहाँ पर है। यहाँ पे जब नदी आती है तो अब पड़ जाता है यूपी। यूपी में बिजनौर, ठीक है, फिर गढ़मुक्तेश्वर, सोरो, फर्रुखाबाद, फिर कन्नौज, कानपुर होते हुए गंगा रिवर पहुंचती है कहाँ पे? प्रयागराज, जिसे पहले इलाहाबाद कहा जाता था। प्रयागराज में क्या होता है, यमुना नदी इसमें मिल जाती है। ठीक है, यमुना नदी का संगम कहाँ पे होता है? प्रयागराज में होता है गंगा नदी के साथ। और ये जो संगम है स्थल है, हिंदुओं का एक महत्वपूर्ण तीर्थ स्थल है। ठीक है, इसको बोलते हैं तीर्थराज प्रयाग। क्या बोलते हैं इसको? तीर्थराज प्रयाग, क्योंकि यहाँ पे गंगा और यमुना मिलती हैं।
अब जब प्रयाग तक गंगा पहुंच चुकी है तो इससे थोड़ा और आगे बढ़ना पड़ेगा। जब इससे आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर ये पहुंचती है मिर्जापुर के पास। मिर्जापुर से थोड़ा सा आगे पहुंचती है वाराणसी, ठीक है, या फिर बनारस या फिर काशी, जहाँ पे लोगों को मोक्ष प्राप्त होता है ऐसा कहा जाता है। बहुत सारे जो बुजुर्ग लोग होते हैं वो बोलते हैं कि मेरा जो अंतिम संस्कार होगा वो कहाँ पे होगा, काशी में करना, क्योंकि वो समझते हैं या फिर जो धार्मिक जो परंपराएं हैं वो क्या बोलती हैं कि गंगा नदी के किनारे या फिर काशी के अंदर मोक्ष प्राप्ति बहुत ईजिली हो जाती है। ये सारी क्या है, धार्मिक परंपराएं हैं, धार्मिक आस्थाएं हैं लोगों की। उसके बाद ये आगे चलती है, फिर आती है कहाँ पे, गाजीपुर। गाजीपुर से फिर आगे जाती है पटना पहुंचती है। पटनापुर से और आगे आती है तो कहाँ पहुंचती है, भागलपुर पहुंचती है। यानी उत्तराखंड से यूपी में आती है, यूपी से बिहार में आती है। अब बिहार तक तो ये गंगा नदी पहुंच चुकी है। अब इतने नदी तक मतलब बिहार तक पहुंचने तक इसके अंदर बहुत सारी नदियां जुड़ चुकी होती हैं, जो एक सहायक नदियां होती हैं, जैसे सोन हो गई, गंडक हो गई, सरयू हो गई, कोसी हो गई, और भी बहुत सारी नदियां हैं। अब जैसे ही भागलपुर पहुंचती है, जो हमने आपको बताया कि यहाँ पे क्या है, भागलपुर है। भागलपुर में जो राजमहल की जो पहाड़ियां हैं, अब वहां से क्या होता है कि जो गंगा नदी है वो दक्षिण दक्षिणवर्ती हो जाती है, यानी दक्षिण की ओर मुड़ जाती है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ से दक्षिण की ओर क्या हो गई, मुड़ गई, ठीक है, दक्षिणवर्ती हो गई या नहीं हो गई, ठीक है। अब दक्षिणवर्ती ये हो गई। अब होता क्या है, देखिए जो पश्चिम बंगाल है, ये पश्चिम बंगाल का मैप आपको दिख रहा होगा, मुर्शिदाबाद, ठीक है, मुर्शिदाबाद में क्या होता है कि यहाँ पर एक बैराज बनाया जाता है जिसको बोलते हैं फरक्का बैराज। अब बैराज क्या होता है, देखिए एक होता है डैम और एक होता है बैराज, ठीक है। एक क्या होता है, एक डैम होता है, एक बैराज होता है। डैम का मतलब क्या होता है, आपने पानी रोका और पानी छोड़ दिया, लेकिन पानी आपने कहीं मोड़ा नहीं है। बैराज में क्या होता है कि आपने पानी को मोड़ दिया है दो हिस्सों, दो हिस्सों में। जैसे यहाँ पे बैराज बना है तो इसका पानी एक तो यहाँ मोड़ दिया और दूसरा यहाँ मोड़ दिया, तो बैराज का मतलब क्या हो गया, पानी को मोड़ना। तो फरक्का जो बैराज बना हुआ है वहां से क्या होता है, गंगा नदी दो भागों में बढ़ जाती है, ठीक है। एक का नाम होता है भागीरथी और दूसरा का नाम होता है पद्मा। भागीरथी और पद्मा। अब आगे क्या होता है, देखिए जो फरक्का जो बैराज हैगा उसको बनाया गया था 1974 में, अब जो भागीरथी है वो क्या करती है, दक्षिण की ओर आ जाती है, ठीक है। और जो पद्मा पद्मा नदी है वो चली जाती है दक्षिण पूर्व की ओर, यानी बांग्लादेश की ओर, ठीक है। जैसे यहाँ पर देख पा रहे होंगे ये भागीरथी है और ये पद्मा नदी चली कहाँ चली गई, बांग्लादेश की ओर। ये दोनों नदियाँ कौन सी हैं, गंगा नदी है, लेकिन नाम क्या हो गया है, चेंज हो गया है। अब यहाँ से ही क्या होता है, गंगा का डेल्टा भाग चालू हो जाता है। डेल्टा क्या होता है ये तो आपको पता ही होगा, नहीं पता तो इसके लिए मैंने अलग से वीडियो बना रखी है, वो आप जरूर देख लीजिए। अब होता क्या है, जो मुर्शिदाबाद है, ठीक है, यानी फरक्का से लेके हुगली तक, यहां तक जो नदी बहती है गंगा नदी, उसको बोलते हैं भागीरथी। और हुगली से लेके जब तक ये सागर में समा नहीं जाती, यानी सागर में अपना पानी गिरा नहीं देती, इसको बोलते हैं हुगली नदी, ठीक है, हुगली रिवर बोलते हैं। तो फरक्का से लेके यहां तक इसमें दो भा, भाग हैं, हुगली तक, हुगली तक क्या बोलेंगे इसको, भागीरथी बोलेंगे, और हुगली से लेके यहां तक यानी डेल्टा तक इसको बोलेंगे फरक्का, अरे क्या बोलते हैं, हुगली नदी। अब जो हुगली नदी है कोलकाता और हावड़ा होते हुए जो सुंदरवन है वहां पर अपना पानी सागर के अंदर गिरा देती है। देखिए ये है वेस्ट बंगाल, ठीक है। वेस्ट बंगाल के अगर आप एकदम साउथ में देखेंगे तो बहुत छोटा सा आपको एक द्वीप मिलेगा जिसको बोलते हैं सागर द्वीप, सागर आइलैंड, ठीक है। इसी के पास में, इसी के पास में जो हुगली नदी है वो अपना पानी बे ऑफ बंगाल के अंदर यानी सागर के अंदर मिला देती है, गिरा देती है। अब जो पद्मा है, जो पद्मा नदी जो है, जो पद्मा जो शाखा है गंगा की, जो बांग्लादेश के अंदर क्या करती है, एंटर करती है यहाँ से, ठीक है। ये फरक्का बैराज है, यहाँ से पद्मा नदी आती है। उसके बाद जो ब्रह्मपुत्र रिवर है, ठीक है, जो अरुणाचल प्रदेश और असम से होते हुए बांग्लादेश के अंदर आती है, बांग्लादेश के एंट बांग्लादेश के अंदर एंटर करते ही इसका नाम जमुना हो जाता है, ठीक है। अब ये जमुना नदी क्या करती है, जो पद्मा रिवर है इसके अंदर मिल जाती है। उसके बाद इसके अंदर एक रिवर और है मेघना, ये नदी भी कहाँ पर आ जाती है, पद्मा के अंदर मिल जाती है। उसके बाद ये सारा पानी कहाँ गिराते हैं, बे ऑफ बंगाल यानी सागर के अंदर अपना पानी गिरा देते हैं। अब गिराने से पहले ये डेल्टा का निर्माण करते हैं। डेल्टा मतलब जितना भी इनके पास आ, मलबा था, मट्टी थी, वो लाके यहाँ पे इकट्ठा कर देते हैं और एक डेल्टा का निर्माण करते हैं और इस डेल्टा को बोलते हैं सुंदरवन डेल्टा। इसका कुछ भाग आपको इंडिया में देखने को मिलेगा इस साइड, और कुछ भाग आपको आ, क्या बोलते हैं बांग्लादेश के अंदर देखने को मिलेगा। ये लगभग लगभग 350 किलोमीटर चौड़ा है, ठीक है। और इसी के अंदर जो गंगा का पानी है वो विसर्जित हो जाता है, यानी बे ऑफ बंगाल के अंदर सारा पानी आ जाता है। इंडिया पे जो आती है हुगली नदी वो यहाँ पे गिरा देती है, और जो पद्मा आती है अपनी पास जमुना और मेघना का पानी लेके वो यहाँ पे सारा पानी गिरा देते हैं। तो ये था सारा प्रोसेस उत्तराखंड से लेकर बांग्लादेश या फिर वेस्ट बंगाल तक। अब जो सुंदरवन है यह विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है, जो आपको बांग्लादेश और थोड़ा बहुत इंडिया के अंदर देखने को मिलेगा। जैसे आप यहाँ पर देख पा रहे हैं ये इंडिया का पार्ट है और ये है बांग्लादेश का पार्ट। अगर इस पूरे को जोड़ दूं तो इसी को बोलते हैं सुंदरवन डेल्टा। हम आगे आपको बताएंगे कि इसको सुंदरवन डेल्टा क्यों कहते हैं। यह भारत सॉरी यह विश्व का सबसे बड़ा और सबसे प्रसिद्ध क्या है, डेल्टा है। इसके अंदर आपको बहुत सारी वनस्पतियां देखने को मिल जाएंगी जो बहुत प्रसिद्ध है। उसके बाद आपको यहाँ पर बंगाल टाइगर भी देखने को मिल जाएंगे जो बहुत क्या है, दुर्लभ है, ठीक है। जो ये डेल्टा है धीरे धीरे सागर की ओर बढ़ता जा रहा है। मान लेते हैं कि ये सागर है तो ये डेल्टा सागर की ओर ही क्या हो रहा है, बढ़ता जा रहा है, क्योंकि जो नदियां हैं अपने साथ गाद मलबा लेके आ रही हैं और यहाँ पर डेल्टा बनते ही जा रहा है, बनता ही जा रहा है, ठीक है। जब डेल्टा का डेल्टा का सागर की ओर निरंतर विस्तार होता है तो उसी को क्या बोलते हैं, प्रगतिशील डेल्टा कहते हैं। जो सुंदरवन डेल्टा है वो कैसा है, एक प्रगतिशील डेल्टा है। अब जो सुंदरवन डेल्टा है, ठीक है, उसमें जो भूमि का जो ढाल है वो अत्यंत ही कम कम हैगा, ठीक है। अब कम हैगा तो जो गंगा का जो पानी है वो बहुत ही धीरे धीरे आता है, बहुत तेज भाव से नहीं आता। इसीलिए यहाँ पे क्या होता है, डेल्टा का निर्माण होता जा रहा है, ये मैंने आपको बता दिया। जब डेल्टा का निर्माण होता है तो उसके द्वारा कई सारी धाराएं और उपधाराएं बनती हैं। जैसे हम आपको नाम बता सकते हैं, जैसे जलंगी नदी, ये एक क्या है, धाराएं हैं, लेकिन नदी बोल रहे हैं इनको। इच्छामती नदी, भैरव नदी, विद्याधारी नदी, कालिंदी नदी, ये सारी क्या है, शाखाएं हैं जो कैसे बनी हैं, डेल्टा के द्वारा बनी हैं। देखिए जो ढाल हैगा, ठीक है, वो उत्तर से दक्षिण की ओर ढाल हैगा, ठीक है। इसीलिए जो बांग्लादेश हैगा या फिर जो उत्तराखंड से अगर ले लेते हैं तो ढाल ढाल कैसा है, नॉर्थ से लेके साउथ तक ढाल हैगा, यानी उत्तर से साउथ तक क्या है, ढाल हैगा। इसीलिए जो अधिकांश जो नदियां हैं वो उत्तर से चलती हैं और दक्षिण की ओर बहती रहती हैं।
अब होता क्या है कि ज्वार के समय इन नदियों में ज्वार का पानी भर जाता है और इसी को बोलते हैं ज्वारीय नदियां। ठीक है, अब ज्वार आया और ज्वार के द्वारा जो पानी होता है सागर का, अब वो चला गया कहाँ पे, नदियों के अंदर, तो इसी को हम बोल देते हैं ज्वारीय नदियां। अब डेल्टा के सुदूर दक्षिण भाग यानी एकदम ही साउथ में अगर हम देखते हैं तो समुद्र का खारा पानी पहुंचने के कारण क्या होता है, ये भाग क्या हो गया है, बहुत नीचा हो गया है, पानी की पानी के वजह से नमकीन हो गया है और दलदली हो गया है। इसीलिए यहाँ पर आसानी से आपको मैंग्रोव जाति के बहुत सारे वन देखने को मिलेंगे जो इस प्रकार के और इस प्रकार को आपको देखने को मिलते हैं, यानी पानी से ऊपर की ओर जड़ आती है इनकी। ठीक है, जड़ें क्या होती हैं, आपको बहुत सारी जड़ें देखने को मिलेंगी। सारी क्या है, ये जड़ें हैं, ये क्या है, मैंग्रोव वन है। अब जो ये डेल्टा है, यहाँ पर चावल की कृषि के लिए बहुत विख्यात है डेल्टा। ठीक है, और विश्व में सबसे अधिक कच्चे जूट का उत्पादन भी यहीं पर होता है, यानी बांग्लादेश और वेस्ट बंगाल में। जूट क्या होता है, आपने इस प्रकार के थैले देखे होंगे जिसके अंदर चावलों को, गेहूं को या फिर और जो खा, जो खदान चीज़ें होती हैं, अनाज होते हैं, उनको पैक किया जाता है। ठीक है, तो इसको बोलते हैं जूट। जो विश्व का सबसे ज़्यादा अधिक जो उत्पादन होता है वो कहाँ पे होता है, इन्हीं डेल्टाओं के आसपास आपको देखने को मिलेगा। मैंने आपको कहा था कि हम आपको आगे बताएंगे कि सुंदरवन का नाम सुंदरवन क्यों है। अब देखिए, जो जो यहाँ पे जो डेल्टा बनते हैं, यहाँ पे डेल्टा के पास आपको बहुत ही ज़्यादा लेवल पे बहुत ही ज़्यादा आपको पेड़ देखने को मिलेंगे जिसका नाम है सुंदरी। यहाँ पर आपको सुंदरी नाम के पेड़ बहुत सारे देखने को मिलेंगे, इसीलिए इस वन या फिर इस डेल्टा का नाम सुंदरवन डेल्टा रखा गया है। ठीक है, यहाँ के जो वन है इसका नाम सुंदरवन क्यों रखा गया है, क्योंकि यहाँ पर सुंदरी नाम के बहुत सारे पेड़ देखने को मिलते हैं। लेकिन सिर्फ सुंदरी पेड़ ही नहीं मिलते, यहाँ पर देवा, केवड़ा, तरमजा, आमलोपी और गुरान वृक्षों की भी ऐसी प्रजातियां हैं जो सुंदरवन में पाई जाती हैं। लेकिन यहाँ के वनों की एक खास बात यह है कि यहाँ वही पेड़ पनप सकते हैं या फिर बच सकते हैं जो मीठे और खारे पानी के मिश्रण में रह सकते हैं, क्योंकि जो गंगा का जो पानी है वो आपको कहीं ना कहीं मीठा देखने को मिलेगा। ठीक है, और क्योंकि जो डेल्टा है वो समुद्र के किनारे बना है तो यहाँ पर आपको खारा पानी देखने को भी मिलेगा। इसीलिए जो यहाँ पे जो वृक्ष होते हैं या फिर जो पेड़ पौधे बनते हैं वो ऐसे होने चाहिए जो मीठे पानी और खारे पानी दोनों को संभाल सकें, दोनों को बर्दाश्त कर सकें।
अगर हम इसकी सहायक नदियों के बारे में बात करते हैं, गंगा की सहायक नदियों के बारे में, अगर लेफ्ट की बात करते हैं, लेफ्ट यानी बाएं की बात, क्योंकि गंगा नदी इस तरह से बहती है तो इसका मुंह किधर को है, इस साइड को है, तो इसका लेफ्ट क्या होगा, ये लेफ्ट हैगा और ये राइट हैगा। तो सबसे पहले अगर राइट लेफ्ट की बात करते हैं कि लेफ्ट साइड में कौन कौन सी नदियां हैं जो गंगा के अंदर मिलती हैं या फिर उसकी सहायक नदी है, तो सबसे पहले हम बोल सकते हैं कि सहायक नदी है रामगंगा। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये है रामगंगा जो गंगा में मिलती है। फिर है गोमती, ठीक है। थर्ड नंबर पे आती है घाघरा, ये है घाघरा जो गंगा में मिलती है। फिर आपको देखने को मिलेगी गंडक, ठीक है। फिर कोसी, जिसे बिहार का शोक कहा जाता है, ये हर साल बाढ़ बाढ़ का कारण बनती है बिहार के अंदर अभी भी। उसके बाद आती है महानंदा, जो गंगा नदी की सबसे लास्ट में मिलने वाली नदी है लेफ्ट साइड में। अब बात करते हैं कि जो गंगा नदी है उसकी जो कुछ नदियां हैं राइट साइड से भी मिलती होंगी, तो बिल्कुल हाँ मिलती हैं। सबसे पहले है यमुना नदी, जो गंगा नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है और सबसे आपको वेस्ट में देखने को मिलेगी, ठीक है, सबसे वेस्ट में देखने को मिलेगी। तो सबसे पहले क्या होगा, यमुना। तो ये यमुना नदी है, ये मिलती है कहाँ पे, प्रयागराज के पास गंगा के अंदर, ये हम आपको बता चुके हैं। उसके बाद है सोन नदी, यहाँ पर ये सोन नदी है, ठीक है, ये मिलती है यहाँ पे। और उसके बाद है दामोदर नदी, जो वेस्ट बंगाल में मिलती है, कहाँ, किससे, गंगा से। तो मुख्य रूप से अगर हम राइट साइड की बात करते हैं, गंगा नदी की सहायक नदियाँ कौन सी हैं दाहिने साइड में, तो वो है यमुना, सोन और दामोदर। लेकिन यमुना नदी की भी बहुत सारी सहायक नदियाँ हैं, ठीक है, जो आके यमुना में मिलती हैं। उसके बाद यमुना मिलती है गंगा में, ठीक है, उसके बारे में हम आगे देखेंगे। सबसे पहले बात करते हैं रामगंगा नदी की। देखिए जो रामगंगा है आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी रामगंगा, ठीक है। रामगंगा मुख्य हिमालय के दक्षिणी भाग यानी नैनीताल के निकट से निकलकर बिजनौर जिले से बहती हुई कन्नौज के पास, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कन्नौज, यहाँ पर क्या होता है, गंगा नदी से मिल जाती है। फिर बात करते हैं शारदा रिवर की। शारदा रिवर को ही सरयू रिवर भी बोलते हैं, ठीक है। ये निकलती कहाँ से है, तो ये नेपाल हिमालय से निकलती है और ग्लेशियर का नाम है मिलाम ग्लेशियर। मिलाम ग्लेशियर इसका सोर्स है, पानी का सोर्स, जहाँ से इसको पानी मिलता है, ठीक है। वहां पर यानी नेपाल में इसको गौरी गंगा कहा जाता है, जहां से ये निकलती है।
और ये क्या काम करती है? ये काम करती है नेपाल और इंडिया के बॉर्डर को डिसाइड करने में। आप देख पा रहे हैं ये नेपाल है और ये इंडिया है और ये है कौन सी रिवर, शारदा रिवर या फिर सरयू रिवर। लेकिन इस पॉइंट पे इसको बोलते हैं काली रिवर, ठीक है, काली नदी बोलते हैं या फिर साउक बोलते हैं। उसके बाद यह मिल जाती है किससे? यह मिल जाती है घाघरा नदी से, ठीक है। आपको यहाँ पे देखने को मिल रही होगी, ये है घाघरा नदी, जो बाद में जाके कहाँ मिलती है? गंगा नदी से मिलती है। लेकिन उससे पहले ही जो काली नदी है या फिर शारदा रिवर है वो घाघरा नदी से यहाँ पर ही मिल जाती है। तो घाघरा नदी की बात कर रहे थे तो अब घाघरा नदी की बात कर लेते हैं। जो घाघरा नदी है उसका सोर्स क्या है पानी का, किस ग्लेशियर से निकलती है? तो ग्लेशियर का नाम है मामचा चुंगो। मामचा चुंगो ग्लेशियर है, यहाँ से ये निकलती है, ठीक है, नेपाल के आसपास से। ये है घाघरा रिवर, यहाँ से निकलती है। लेकिन इसकी इसकी भी बहुत सारी क्या है, सहायक नदियाँ हैं, जैसे कि टीला, सेटी और बेरी। उसके बाद यह माउंटेन को काटते हुए आती है। उसके बाद हमने आपको बताया कि इसके अंदर पहले काली रिवर, ठीक है, काली जो गंगा है या फिर काली रिवर है या शारदा रिवर है, इसके बहुत सारे नाम हैं। ये आती है और मिल जाती है किसके अंदर, घाघरा के अंदर। जैसे कि हमने आपको बताया ये घाघरा है, यहाँ पर काली रिवर आई, यहाँ मिल गई। उसके बाद बहते बहते यह गंगा से कहाँ पे मिलती है? ये गंगा से मिलती है, ये आ रही है घाघरा, देखो ये गंगा से कहाँ पे मिलती है? छपरा के पास मिलती है, क्योंकि ये गंगा नदी है। छपरा के पास आती है घाघरा नदी और गंगा में समा जाती है। तो हमने बात कर ली घाघरा की, अब बात करते हैं गंडक की। सबसे पहले हमें ढूंढना पड़ेगा कि गंडक कहाँ पर है। तो घाघरा के बाद ही आपको देखने को मिलेगी गंडक। ये है गंडक, ठीक है। जो गंडक है हिमालय से निकलकर नेपाल में इसके बहुत सारे नाम हैं, जैसे सालीग्राम या फिर नारायणी, इसके कई सारे नाम हैं। लेकिन मेन रूप से ये दो नदियों से मिलकर बनती है। पहला नाम क्या है? काली गंडक, और दूसरा नाम है त्रिशूल गंगा नदी। इन दोनों का जल लेके या फिर इन दोनों नदियों से मिलकर जब गंडक बनती है, उसके बाद यह सोनपुर के पास, अब ये यहाँ से बहते हुए आ रही है, बनने के बाद पटना के पास ही क्या है, सोनपुर है। देखिए ये है पटना, हमें पटना नहीं है, ये पटना नाम है, बिहार, बिहार की क्या है, राजधानी है। तो पटना के पास ही क्या है, सोनपुर है। यहाँ पर गंडक आके गंगा नदी से मिल जाती है। तो ये हमने देख लिया गंडक के बारे में। अब बात करते हैं कोसी नदी की, क्योंकि जो कोसी नदी है वो क्या है, बिहार की क्या है, शोक है। यानी हर साल हर साल बिहार में जो बाढ़ आती है वो इसी नदी के द्वारा आती है।
देखिए जो कोसी नदी है उसकी जो मुख्य धारा है उसका नाम है अरुण, ठीक है, और ये गोसाई धाम के उत्तर से निकलती है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे जो ये रिवर है, ये कौन सी रिवर है? यही रिवर है अरुण, जो तिब्बत में निकलती है। अब जो ब्रह्मपुत्र है जो ऊपर इसके बह रही है, ठीक है, इसी के समांतर ये बहती रहती है, इस तरह बहती है। उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये है माउंट एवरेस्ट, ठीक है, माउंट एवरेस्ट, और यहाँ पर आपको मिल जाएगा कंचनजंघा। इसी के बीच में से ये बहती हुई आती है। उसके बाद 90 किलोमीटर चलती है, 90 किलोमीटर चलेगी। अब इसके अंदर दो नदियां मिल जाएंगी, पहले का नाम है तामूर, तामूर कोसी, और दूसरे का नाम है सुन कोसी। उसके बाद ये बनती है कोसी या फिर सप्तकोसी। जब ये कोसी बन जाएगी और सप्त को या फिर कोसी या फिर सप्तकोसी बन जाएगी, उसके बाद जाके कहीं यह बिहार में मिलती है किससे? गंगा नदी से, ठीक है। और इसको बिहार का शोक कहते हैं, ये मैं आपको बता चुका हूँ, और क्यों कहते हैं ये भी मैं आपको बता चुका हूँ। अब बात करते हैं लेफ्ट साइड में गंगा से मिलने वाली सबसे आखिरी नदी की, जिसका नाम है महानंदा नदी। ये निकलती कहाँ से है? तो ये निकलती है डार्जिलिंग हिल से, ठीक है, जो आपको वेस्ट बंगाल में यहाँ पर देखने को मिलेगा। जब यहाँ से महानंदा निकलती है वेस्ट बंगाल में ही ये गंगा से क्या हो जाती है, मिल जाती है। तो ये हमने देख लिए गंगा के लेफ्ट साइड के सारे नदियां जो इसकी सहायक नदियां हैं। अब बात करते हैं राइट साइड की। राइट साइड में आपको हमने बताया कि तीन नदियां मेन रूप से हैं जो गंगा से मिलती हैं। सबसे पहले कौन सी है? यमुना है, फिर सोन है, फिर दामोदर है। सबसे पहले हम बात करेंगे यमुना नदी की। जो यमुना नदी है गंगा की सबसे पश्चिमी और सबसे लंबी सहायक नदी है, ये हम आपको पहले बता चुके हैं। ये एक प्रमुख सहायक नदी भी है। अब ये निकलती कहाँ से है? तो ये निकलती है उत्तराखंड में हिमालय के बंदरपूंछ चोटी के पास ही क्या है, एक हिमनद है जिसको हम बोलते हैं यमुनोत्री, ठीक है। यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा यमुनोत्री ग्लेशियर, जहां से कौन सी नदी निकलती है? यमुना निकलती है। और गंगा कहाँ से निकलती है? वो निकलती है यहाँ से, गंगोत्री से। तो जब यहाँ से निकलती है यमुना, तो इसमें भी बहुत सारी जो नदियां हैं मिलती होंगी, या फिर टोंस मिलती है, गिरी मिलती है, आसान नदियां मिलती हैं, वो तो वहीं मिल जाती हैं, छोटी मोटी नदियां हैं, उसके बारे में हमें ज़्यादा कुछ जानने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद जो मुख्य रूप से यमुना की, जो यमुना नदी है दिल्ली से होते हुए आती है यूपी के अंदर, इसके अंदर मेन रूप से बहुत सारी नदियां हैं जो इसकी सहायक नदी हैं। सबसे पहले है चंबल नदी, ठीक है, फिर आपको मिल, देखने को मिलेगी मेन रूप से बेतवा, फिर शारदा और फिर केन। ठीक है, ये क्या है? यमुना की सहायक नदियां। अब जो चंबल नदी है वो यमुना से मिलती है इटावा के पास, और जो बेतवा नदी है वो यमुना से मिलती है कहाँ पे? हमीरपुर के पास। और यमुना प्रयागराज यानी इलाहाबाद के पास किससे मिल जाती है? गंगा से मिल जाती है। यहाँ पे प्रयागराज है, यहीं पर यमुना नदी गंगा से मिल जाती है। ये हम आपको बता चुके हैं। ठीक है, अब अगर हम यमुना नदी की बात करते हैं तो हम आपको बता चुके हैं कि चंबल, सिंध, बेतवा और केन ये तो राइट साइड से मिलती है ना यमुना के, ये राइट साइड है इसका, यहाँ से मिल गई। लेकिन छोटी मोटी कुछ ऐसी नदियाँ भी तो होंगी तो यमुना के भी कहाँ से मिलती होंगी? लेफ्ट साइड से मिलती होंगी। तो बिल, जी, जी बिल्कुल है। कौन कौन सी नदियाँ हैं? तो सबसे पहले है हिंदन, ठीक है, फिर कौन सी है? रिंद, सेंगर, वरुणा। ये कुछ नदियां हैं जो लेफ्ट साइड से मिलती हैं। अब जो च, जो चंबल नदी है वो फेमस है बहुत सारे बैडलैंड बैडलैंड टोपोग्राफी के लिए, यानी बहुत सारे गड्ढे बनाते हुए बनाते हुए जाती है ये चंबल नदी। ठीक है, अब हम बात करते हैं सोन नदी की। हमने पहले बात किसकी करी? यमुना नदी की। अब हम बात करेंगे सोन नदी की, क्योंकि सेकंड नंबर पे मुख्य रूप से गंगा में मिलने वाली राइट साइड से नदी सोन नदी ही है। अब सोन नदी निकलती कहाँ से है? तो सोन नदी निकलती है अमरकंटक के पास से। अमरकंटक कहाँ पर है? अमरकंटक एक पहाड़ी है जो आपको एमपी यानी मध्य प्रदेश के अंदर देखने को मिलेगी। ये नर्मदा नदी भी निकलती है इसी के आसपास से। ठीक है, तो सोन नदी यहाँ से निकलती है, उसके बाद यह पटना में जाकर यानी बिहार की राजधानी पटना में जाकर गंगा से मिल जाती है। अब बात करते हैं दामोदर, ठीक है, जो गंगा की जो शाखा है हुगली रिवर, उसमें मिलती है। सबसे पहली बात, ये निकलती कहाँ से है? तो ये निकलती है झारखंड से। ठीक है, झारखंड में छोटा नागपुर का जो पहाड़ी जो एरिया है, जो पठार है, वहां से निकलती है। और ये चलती किस में है? रिफ्ट में चलती है, रिफ्ट वैली में चलती है, यानी घाटियों के अंदर चलती है। उसके बाद मिलती है हुगली के अंदर। इसकी भी सहायक नदी है भाई। इसकी सहायक नदी कौन सी है? तो इसकी सहायक नदी का नाम है बराकर। इतना बेकार सा नाम है ना, बराकर। तो ये बराकर जो सहायक नदी है दामोदर की, इसमें मिलती है। उसके बाद दामोदर मिल जाती है हुगली के अंदर। और हुगली किसकी सहायक, सॉरी हुगली सहायक नदी नहीं है, हुगली एक शाखा है गंगा की। ठीक है, अब पहले क्या था कि जो दामोदर है वो वेस्ट बंगाल की सोख थी, यानी बाढ़ आते थे, लेकिन इसके लिए दामोदर वैली कॉरपोरेशन यानी मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट चलाया गया। बहुत सारे बांध बनाए गए इसके अंदर, इसके ऊपर, दामोदर के ऊपर। उसके बाद इसको व्यवस्थित किया गया है। अब यह वेस्ट बंगाल की सोख नहीं है, ठीक है। अब कुछ और बातें गंगा नदी के बारे में। अब देखिए, इन क्षेत्रों में उगाई जाने वाली प्रधान जो उपज है उसमें मुख्य रूप से आपको धान देखने को मिलेगी, ठीक है, गन्ना देखने को मिलेगा, बहुत सारी दालें देखने को मिलेंगी, ठीक है, आपको तिलहन देखने को मिलेंगे जिनसे तेल निकाला जाता है, आलू, आलू तो आप खाते ही हैं ना, तो आलू मिल जाएगा, गेहूं, गेहूं मिल जाएगा आपको, ठीक है, जो भारत की कृषि आज का महत्वपूर्ण स्रोत है। यानी यही सारी चीज़ें तो हैं जो हम मेन रूप से रोज़ खाते हैं। जैसे चावल आप रोज़ रोज़ तो नहीं खाते होंगे, या रोज़ ही खाते होंगे, मुझे नहीं पता। गन्ने भी हम चीनी वगैरह रोज़ यूज़ करते हैं, चाय पीते हैं रोज़, तो उसमें गन्ना, गन्ने से बनती है चीनी। दाल तो हम मेनली रूप से रोज़ खाते हैं, प्रोटीन का मेन सोर्स है, ठीक है। तेलों का यूज़ करते हैं, ठीक है, सरसों का तेल नॉर्थ इंडिया में बहुत फेमस है, आलू वगैरह तो चलता ही रहता है। गंगा के तटीय क्षेत्रों में दलहन और झीलों के कारण यहाँ लैंगी, लैंग्यूम, मिर्च, सरसों, तिल, गन्ना और जूट की बहुतायत फसल होती है, ठीक है। और नदी में मत्स्य उद्योग भी बहुत जोरों से चलता है, यानी मछलियों की कोई कमी नहीं है, मछलियां यहाँ पर भरमार में आपको मिल जाएंगी। गंगा नदियों पे निर्मित अनेक बांध हैं जो भारतीय जनजीवन तथा अर्थव्यवस्था का महत्वपूर्ण अंग है। इनमें बहुत सारे जिनके बारे में मैं आपको बता चुका हूं, जैसे फरक्का बांध, जिसके बारे में मैंने आपको बताया। फरक्का में क्या होता है कि गंगा के दो पार्ट हो जाते हैं, एक आ जाता है वेस्ट बंगाल में हुगली और एक चला जाता है पद्मा बांग्लादेश में। फिर आता है टिहरी बांध और फिर आता है भीमगोड़ा बांध। सबसे पहले हम बात करते हैं फरक्का बांध की, फरक्का बांध की। अब ये बना कहाँ पर है, तो ये आपको पता है कि वेस्ट बंगाल के आसपास, ये आपको देख, देखने को मिल जाएगा। इसकी वजह से दो पार्ट होते हैं, एक होता है हुगली और एक होता है पद्मा, ठीक है, समझ में आ गया, ठीक है भाई। अब इसके बाद आज जो टिहरी बांध है, टिहरी बांध पहले, सबसे पहली बात कि है कहाँ पे, तो टिहरी बांध है उत्तराखंड में, ठीक है। और टिहरी जिला, एक जिला है टिहरी, उसी के आसपास आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ से एक नदी आ रही है जो गंगा यानी भागीरथी के अंदर मिलती है, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा टिहरी बांध, ठीक है। यह बांध गंगा नदी की प्रमुख सहयोग नदी यानी भागीरथी बनाए गए हैं, ये मैंने आपको बता दिया। इसकी जो ऊंचाई है वो है 261 मीटर, जो विश्व का पांचवा सबसे ऊंचा बांध है, ठीक है, और भारत का नंबर वन पे।
अब गंगा नदी के अंदर कुछ खास बातें भी तो हैं, जैसे नदी के जल में ऑक्सीजन की मात्रा को बनाए रखने की असाधारण क्षमता है। यानी जो गंगा का पानी है उसके अंदर ऑक्सीजन की कमी तो होती ही नहीं है, क्योंकि इसके अंदर पावर है। क्योंकि हम देवी बोलते हैं ना, हम भगवान बोलते हैं, ऐसे थोड़ा ना बोलते हैं हम कुछ भी, ठीक है। तो पावर तो है भाई। तो इसके अंदर क्या है, ऑक्सीजन को अपने अंदर समा रखने की बहुत सारी क्या है, क्षमताएं हैं, किंतु इसका कारण अभी तक ज्ञात भी नहीं हुआ है, ठीक है। एक राष्ट्रीय सार्वजनिक रेडियो कार्यक्रम हुआ था, उनके अनुसार इस कारण जो हैजा की बीमारी होती है, पैचिस होती है, जैसी बीमारी होने का खतरा बहुत ही कम हो जाता है, जिससे महामारी होने की संभावना भी बड़े स्तर पर टल जाती है, ठीक है। ये तो हो गए कुछ फायदे। अब हम बात करते हैं कि हम लोगों ने गंगा नदी के साथ, या फिर जिसे हम पूछते हैं गंगा माता के नाम से, उनके साथ हमने क्या किया है। आप देख पा रहे होंगे इन फोटो में कि हमने उनकी कैसी हालत कर रखी है। गंगा के तट पर घने बसे औद्योगिक नगरों और के नालों की गंदगी सीधे कहाँ पर आती है, गंगा नदी के अंदर ही आती है। उससे क्या हो रहा है, प्रदूषण फैल रहा है। अब इसमें क्या हो रहा है, प्रदूषण तो फैल गया है। अब सरकार क्या कर रही है, इसका मुद्दा उठा के लोगों से वोट मांग रही है, क्योंकि काम तो उनसे हो नहीं पा रहा। अब अकेले सरकार भी क्या करे, अब तक हम सहयोग नहीं करेंगे। मान लो कि वो वो लोग क्या कर रहे हैं, अब सरकार इसको साफ करने की कोशिश भी कर रहे हैं, तो हम लोग तो गंदा करने के लिए बैठे ही हैं ना। तो हमें सबसे पहले आगे आना होगा और हमें सहयोग करना होगा सरकार का भी और अपना भी, कि हम इसको गंदे ना करें। लेकिन औद्योगिक कचरे के साथ साथ प्लास्टिक कचरा जो है ना, ये प्लास्टिक जो मिल आपको दिखने को मिल रहे होंगे, ये बहुत ज़्यादा ही हानिकारक है जो हम गंगा नदी के अंदर इसको डाल रहे हैं। इसके द्वारा इन प्लास्टिकों को मछली द्वारा इसको सेवन कर लिया जाता है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि गंगा के अंदर डॉल्फिन भी हैं, शार्क भी हैं, अब वो इसको खा रही हैं और मर जा रही हैं, तो इससे तो चीज़ें बेकार हो रही हैं ना, तो हमें इसको सुधारने की ज़रूरत है। एक डाटे के हिसाब से गंगा में दो करोड़ और नब्बे लाख लीटर प्रदूषित कचरा जो है ना, रोज गिराया जाता है, रोज के रोज, ठीक है, रोज के रोज दो करोड़ नब्बे लाख लीटर प्रदूषित कचरा प्रतिदिन गिराया जाता है। विश्व बैंक रिपोर्ट के अनुसार उत्तर प्रदेश की जो बारह प्रतिशत बीमारियां हैं ना, उसकी वजह क्या है, गंगा जल का प्रदूषित होना। यह घोर चिंतनीय है कि गंगा जल अब ना तो स्नान के योग्य रहा है, अब इसमें कोई नहा नहीं सकता और ना ही पीने योग्य रहा है, और सिंचाई करने की तो बात ही छोड़ दो, इतना गंदा कर दिया हम लोगों ने इसे, ठीक है।
गंगा में बढ़ते प्रदूषण पर नियंत्रण पाने के लिए घड़ियालों की मदद ली, ली जा रही है। जो घड़ियाल होते हैं ना, घड़ियाल, ये है घड़ियाल। अब आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि किस प्रकार से घड़ियालों द्वारा प्रदूषण को कम करने की योजना बनाई जा रही है या फिर इनका प्रयोग किया जा रहा है, आप बताएंगे कमेंट करके। तो प्लीज़ कमेंट करें और बताएं मुझे कि किस प्रकार से हम इनका प्रयोग कर रहे हैं। शहर की गंदगी को साफ करने के लिए बहुत सारे संयंत्र लगाए जा रहे हैं और उद्योगों के कचरों को इसमें गिरने से रोकने के लिए कानून भी बने हैं। इसी क्रम में गंगा को राष्ट्रीय धरोहर भी घोषित कर दिया गया है और गंगा एक्शन प्लान, ठीक है, वह राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना भी लागू की गई है। लेकिन इतना सब करने का क्या फ़ायदा जब 2007 की एक संयुक्त राष्ट्र रिपोर्ट के अनुसार हिमालय पे स्थित गंगा की जलापूर्ति करने वाली जो हिमनद है ना, जहाँ से ये निकलती है यानी गंगोत्री, तो संयुक्त जो यूएन है वो क्या बोलते हैं कि 2030 तक समाप्त होने की संभावना है। अब लो, जब सोर्स ही समाप्त हो जाएगा तो पानी कहाँ से आएगा? अब ये लोग तो यूएन वाले बोल रहे हैं, देखते हैं क्या होता है। आपको पता है ऐसा तो होना नहीं है जब तक हम लोग साथ हैं। इसके बाद नदी का बहाव वर्षा ऋतु पर आश्रित होकर मौसमी ही रह जाएगा, क्योंकि आपको पता है इस समय जो गंगा नदी है वो बारह मासी है, यानी बारह के बारह महीने वो बहती है। हाँ, वो बात अलग है कि ठंड में पानी का बहाव थोड़ा कम हो जाता है और गर्मी में क्योंकि जो वहाँ के ग्लेशियर होते हैं वो पिघलते हैं और वो सोर्स बन जाते हैं पानी का, जिससे गंगा नदी का पानी और बढ़ जाता है। तो ठंड में थोड़ा पानी कम हो जाता है, गर्मी में बढ़ जाता है, लेकिन गंगा नदी के अंदर पानी सदैव बहता रहता है और गंगा नदी का पानी हमेशा कैसा रहता है, चलेमान रहता है। ठीक है, तो ये बातें थी गंगा के बारे में।
जो ब्रह्मपुत्र रिवर है वो एक ट्रांस बाउंड्री रिवर है। तो सबसे पहली बात कि ट्रांस बाउंड्री रिवर क्या होती है। देखिए, ट्रांस बाउंड्री रिवर का मतलब होता है जो रिवर या फिर जो नदी एक देश में ना बह के कई देशों में बहती है, ठीक है, उसको बोलते हैं ट्रांस बाउंड्री रिवर। अब ब्रह्मपुत्र की बात करते हैं तो यह कितने देशों में बहती है? तो सबसे पहली बात, यह निकलती है तिब्बत से, और तिब्बत कहाँ पड़ता है? चाइना के अंदर। तो एक तो देश हो गया, ठीक है, एक देश। उसके बाद ये एंटर करती है इंडिया के अंदर, तो सेकंड देश ये हो गया। उसके बाद ये जाती है बांग्लादेश के अंदर। तो लगभग तीन देश ऐसे हैं जहाँ से ब्रह्मपुत्र रिवर फ्लो होता है, यानी बहती है, ठीक है। अब ब्रह्मपुत्र रिवर के बहुत सारे नाम हैं, इसके स्थानों के हिसाब से इसके नाम चेंज होते रहते हैं। जैसे जहाँ से ये निकलती है तिब्बत में, इसको बोलते हैं यारलुंग सांगपो। फिर यह अरुणाचल प्रदेश में एंटर करती है, जहाँ पे इसे सियांग या फिर दिहांग रिवर कहते हैं।
फिर यह एंटर करती है असम में, असम में इसको ब्रह्मपुत्र रिवर बोलते हैं। फिर ये बहती है बांग्लादेश में, जहाँ पर इसे जमुना बोलते हैं। उसके बाद जब ये बांग्लादेश में एंटर करती है वहाँ पे ये पद्मा से मिलती है, जो गंगा की एक शाखा है। उसके बाद इसका नाम चेंज हो जाता है, मेघना हो जाता है। ठीक है, तो इस प्रकार से जगह जगह के हिसाब से इसके नाम चेंज होते रहते हैं। अगर हम लंबाई की बात करते हैं कि वर्ल्ड में लंबाई के हिसाब से इसका क्या स्थान है, तो पंद्रहवें स्थान पे आती है लंबाई के मामले में। पूरे वर्ल्ड में पंद्रहवें नंबर पे आती है अपनी लंबाई के स्थान में कौन सी, ब्रह्मपुत्र रिवर। अगर हम डिस्चार्ज की बात करते हैं, जो वाटर ये डिस्चार्ज करती है उसके हिसाब से ये नौवीं सबसे बड़ी नदी है वर्ल्ड की। जो इसका ड्रेनेज जो एरिया है, टोटल जो एरिया है वो है सात लाख बारह हज़ार पैंतीस किलोमीटर स्क्वायर का जो एरिया है इसके पास, ये सारा एरिया ये लगभग इतना आपको देखने को मिल जाएगा। अब ये निकलती कहाँ से है, तो देखिए आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा एक माउंटेन रेंज जिसको बोलते हैं कैलाश पर्वत। कैलाश पर्वत के पास आपको एक लेक देखने को मिलेगी जिसको बोलते हैं मानसरोवर झील। ठीक है, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी मानसरोवर झील। इसके पास में ही एक ग्लेशियर है जिसका नाम है चेमा युंगडुंग ग्लेशियर। आप यहाँ पर पढ़ पा रहे होंगे, ये लिखा हुआ है चेमा युंगडुंग ग्लेशियर। यहाँ से जो ब्रह्मपुत्र रिवर है निकलती है। जब यहाँ से ये निकलती है तो उस समय इसका नाम ब्रह्मपुत्र नहीं होता है, इसका नाम होता है यारलुंग सांगपो। यहाँ से निकलने के बाद यह अपनी ईस्ट की साइड जाती है लगभग 1200 किलोमीटर, यानी पूर्व की साइड यह बहती है कि लगभग कितने किलोमीटर, 1200 किलोमीटर बहती है। 1200 किलोमीटर जब यह बहती है तब ये बहुत सारे गार्जों का निर्माण करती है। गार्ज मतलब क्या होता है, जो पर्वतों को काटते हुए जाती है और बड़ा, बड़ा सा एरिया बनाते हुए जाती है। इसकी लंबाई की अगर बात करते हैं तो पहले इसकी लंबाई लगभग 2900 किलोमीटर थी, लेकिन एक नई स्टडी पब्लिश की गई है जिसमें इसकी लंबाई बताई गई है 3929 किलोमीटर। तो ये बहुत लंबी रिवर है और इंडिया, इंडिया की अगर बात करते हैं तो सबसे लंबी रिवर इसको हम बोल सकते हैं। लेकिन क्योंकि ये पूरी जो रिवर है वो तीन देशों में बहती है, इसीलिए भारत की जो सबसे लंबी रिवर हो जाती है वो कौन सी हो जाती है, वो Ganga River हो जाती है, क्योंकि वो भारत और बांग्लादेश में ही बहती है और ज़्यादातर इंडिया में ही बहती है।
अब जो ये रिवर है ये किस किस कामों में हमारे आ जाती है, तो सबसे पहली बात है इरिगेशन, सिंचाई करने के बहुत काम आती है, ठीक है। खेतों के अंदर सिंचाई करने के लिए ब्रह्मपुत्र रिवर का बहुत यूज़ किया जाता है, क्योंकि ये जो रिवर है थोड़ी ज़्यादा चौड़ी है और जिसका पानी है वो हमेशा चलता रहता है, इसलिए ब्रह्मपुत्र को एज ए ट्रांसपोर्टेशन के लिए भी यूज कर लिया जाता है इस रीजनों में, ठीक है। इन रीजनों में ट्रांसपोर्टेशन के लिए भी ब्रह्मपुत्र का यूज कर लिया जाता है। जब ब्रह्मपुत्र नदी निकलती है यारलुंग सांगपो के नाम से, अगर इसकी हम मेजर ट्रिब्यूटरीज की बात करते हैं तो सबसे बड़ी जो सहायक नदी है इसकी वो है रांगो सांगपो, जो आपको लगभग यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। जो इसकी महत्वपूर्ण जो रिवर है सहायक नदी, जो इसको कहाँ मिलती है, राइट साइड में मिलती है, क्योंकि ये इस तरफ से चल रही है, तो इसका राइट साइड कहाँ पर होगा, इस साइड होगा। तो यहाँ पे जो नदी निकलेगी उसको क्या बोलेंगे कि राइट साइड से मिल रही है। तो यहाँ से रांगो सांगपो नाम से एक नदी इसमें मिलती है, ठीक है। उसके बाद ये दोबारा चलने लगती है पूर्व की साइड में। जैसे ही पूर्व की तरफ चलती रहती है तो आपने देखा होगा कि हिमालय पर्वत का जो सबसे पूर्वी जो माउंटेन है जिसको बोलते हैं नामचा बरुआ, नामचा बरुआ को पार करते हुए यह दक्षिण की ओर आने लगती है, एक महाखंड बना के, ठीक है, एक बड़ा सा गार्ज बना के, ठीक है। अब ये क्या करती है कि ये आ जाती है दक्षिण की तरफ और ये प्रवेश करती है कहाँ पे, भारत के अरुणाचल प्रदेश में। जैसे ही अरुणाचल प्रदेश में एंटर करती है तो आप देख पा रहे होंगे कि अरुणाचल प्रदेश के जो ऊपरी एरिया है यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे बहुत सारे पर्वत। इन पर्वतों में जब ये रिवर यानी यार यारलंग सांगपो जब बहती है तो इसको हम बोलते हैं सियांग नदी। कहाँ पे, अरुणाचल प्रदेश की पर्वतीय एरिया में इसको बोलते हैं सियांग नदी। लेकिन जैसे ही ये पहाड़ी एरिया को पार करती है और मैदानी एरिया में आती है तो इसको बोलते हैं दिहांग रिवर, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश में ही इसके दो नाम हो जाते हैं, पर्वतों में सियांग और मैदानों में दिहांग नदी। अब होता क्या है कि इसकी बहुत सारी ट्रिब्यूटरीज हैं यानी सहायक नदियां हैं। अब इसमें आके एक नदी है जिसका नाम है दिबांग, ठीक है। ये दिहांग नहीं है, ध्यान देना कि ये दिहांग नहीं है, ये है दिबांग, ठीक है। और दिबांग को ही सिकांग भी बोलते हैं, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं सिकांग भी बोलते हैं। यहाँ पर आके सिकांग नदी मिलती है।
ठीक है, कहाँ, किसमें, दिहांग में। उसके बाद यहाँ से लोहित नदी आती है, यह मिलती है कहाँ पे, दिहांग नदी के अंदर। जब दिहांग और लोहित नदी मिल जाती है तब इसका नाम चेंज हो जाता है और इसका नाम पड़ता है ब्रह्मपुत्र। क्या नाम पड़ता है, ब्रह्मपुत्र। और जैसे ही नाम पड़ता है ब्रह्मपुत्र, ये एंटर कर जाती है असम के अंदर। तो हम बोल सकते हैं कि असम के अंदर इसको ब्रह्मपुत्र कहा जाता है, ठीक है। अब असम के अंदर क्या होता है कि इसकी अनेकों सहायक नदियां होती हैं। लगभग जो असम में अंदर ये बहती है ब्रह्मपुत्र, वो लगभग 750 किलोमीटर बहती है, ठीक है। और क्योंकि असम के अंदर ये घाटी के अंदर बहती है, ठीक है, असम वैली के अंदर बहती है, इसके अंदर भी बहुत सारी इसकी क्या है, सहायक नदियां हैं, जैसे मैंने आपको बताया। क्योंकि ये इस अब कैसे बह रही है, अब ये बह रही है पश्चिम की तरफ यानी वेस्ट की तरफ, ठीक है। तो जिसका राइट होगा वो कौन सा होगा, ये तो ऊपर वाला होगा, यानी जो ऊपर से नदियां इसमें मिलेंगी उसको हम बोलेंगे राइट, और जो नीचे से नदियां मिलेंगी उसको हम बोलेंगे लेफ्ट। तो अगर हम लेफ्ट की बात करते हैं तो इसमें आपको दो नदियां मिलेंगी जो इसकी मुख्य नदी है। एक है बुरही दिहांग, ठीक है, एक है बुढ़ी दिहांग और एक है धनसिरी। फिर आपको मिल जाएगी कपेली भी, जो ब्रह्मपुत्र नदी में मिलती है, कहाँ से, लेफ्ट की साइड से, वो भी असम के अंदर। उसके बाद अगर हम बात करते हैं राइट साइड की, जो इम्पोर्टेड राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं वो कौन-कौन सी है, तो सबसे पहली है सुबनसिरी, ठीक है, सबसे पहले कौन सी है, सुबनसिरी। फिर आपको देखने को मिलेगी कमेंग, उसके बाद इसमें मिलती है मानस, उसके बाद संकोश। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट सहायक नदियां हैं ब्रह्मपुत्र की जो असम के अंदर मिलती हैं, राइट साइड से भी लेफ्ट साइड से भी। उसके बाद यह एंटर करती है बांग्लादेश में। जब ये बांग्लादेश में एंटर करती है तो एक रिवर है जिसका नाम है तिस्ता, ठीक है। तिस्ता नदी जब आती है और इसके अंदर ब्रह्म, ब्रह्मपुत्र के अंदर मिलती है बांग्लादेश में, जैसे ही यह ब्रह्मपुत्र मिलती है इसका नाम चेंज हो जाता है, फिर से इसका नाम क्या हो जाता है, अब इसका नाम हो गया है यमुना नदी। क्या नाम हो गया है, यमुना नदी। अब इसका नाम हो गया है यमुना। अब जैसे ही यमुना आगे आती है, सॉरी जमुना, इसका नाम क्या हो गया है, जमुना हो गया, यमुना नहीं। तो जमुना नदी है जैसे ही आगे आती है
तब ये गंगा की एक शाखा से मिलती है जिसका नाम क्या होता है, पद्मा। देखिए जो गंगा रिवर है उसके दो भाग हो जाते हैं, ठीक है, फरक्का बैराज पे, एक हुगली और एक पद्मा। जो पद्मा रिवर है इससे जब जमुना नदी मिलती है और उसके बाद एक नदी और है, नाम है बराक रिवर, ठीक है, जो मणिपुर, ठीक है, और <clears throat> Nagaland, Mizoram, Assam से होते हुए कहाँ पर आती है, मिलती है कहाँ पे, पद्मा में ही मिल जाती है। उसके बाद जब जमुना और पद्मा का जब मिलन होता है, इससे बनती है एक नदी जिसको हम बोलते हैं मेघना नदी। कौन सी नदी? मेघना। तो फिर से ब्रह्मपुत्र का नाम पद्मा के साथ जुड़ के चेंज हो गया और नाम क्या पड़ गया, मेघना। मेघना ही नदी वो है जो जाके जो ब-, <clears throat> जो बंगाल की खाड़ी है उसके अंदर सारा पानी अपना गिरा देती है। देखिए <clears throat> जो ब्रह्मपुत्र नदी है इसके अंदर फ्लड आने यानी बाढ़ आने की संभावना हमेशा बनी रहती है। <coughs> सॉरी, क्योंकि आपको पता है कि जो ग्लोबल वार्मिंग हो रही है उसके कारण हमारे आसपास के वातावरण में गर्माहट ज़्यादा बढ़ रही है, जिसके कारण जो ग्लेशियर्स हैं जहाँ पर बर्फ़ें जमी हुई हैं वो मेल्ट होना चालू हो चुकी हैं, यानी उनका पिघलना चालू हो चुका है। जैसे जैसे ग्लोबल वार्मिंग बढ़ती जा रही है या फिर बढ़ती जाएगी, ये जो ग्लेशियर्स हैं ये पिघलते रहेंगे और जैसे ही यह पिघलेंगे उससे क्या होगा, जो रिवर्स हैं जहाँ से ये पानी लेके आती हैं, पानी का फ्लो क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। जब पानी का फ्लो बढ़ जाएगा और नदी के अंदर संभावना नहीं है, उसकी इतनी क्षमता नहीं है कि इतना पानी वो अपने पास रख सके, तो क्या करेगी, उस पानी को अपने चारों तरफ बहाएगी, जिससे क्या आएगा, बाढ़ आएगी। तो इसीलिए जो ब्रह्मपुत्र रिवर है जो चेमायुंगडुंग ग्लेशियर से निकलती है, इसमें बाढ़ आने की संभावना हमेशा बनी रहती है ग्लोबल वार्मिंग की वजह से। अब आपने कई बार द्वीप का नाम सुना होगा, इसको हम इंग्लिश में आइलैंड बोलते हैं। अब आइलैंड क्या होता है, मान लेते हैं कि कोई जगह है और वो चारों तरफ से पानी से घिरी हुई है, ठीक है, चारों तरफ से किस चीज़ से घिरी हुई है, पानी से, तो इस जगह को हम बोलेंगे आइलैंड, ठीक है, क्योंकि ये चारों तरफ से क्या, किससे घिरी है, पानी से। अब जो ब्रह्मपुत्र रिवर है अपने साथ कई सारा गाद लेके आती है, यानी मट्टी उट्टी लेके आती है और लाके मैदानी एरिया में क्या करती है, उसको इकट्ठा कर देती है। इसी प्रकार से ब्रह्मपुत्र रिवर जो है असम में जो बहती है, कई सारे आइलैंड बना रखे हैं नदी के अंदर ही, जिसको नद-, नदी आइलैंड कहते हैं। उसी में एक आइलैंड है जिसका नाम है माजुली, ठीक है, माजुली आइलैंड, जो आपको कहाँ देखने को मिलेगा, असम में देखने को मिलेगा।
इसकी एक खास बात है कि यह पूरे वर्ल्ड का सबसे बड़ा नदी आइलैंड है, यानी नदी के अंदर जो आइलैंड होते हैं उसके हिसाब से पूरे वर्ल्ड में सबसे बड़ा आइलैंड माजुली आइलैंड ही हैगा। ठीक है, इसको Guinness book of world record में सबसे बड़े नदी आइलैंड के द्वारा मतलब बताया गया है कि सबसे बड़ा आइलैंड है। ठीक है, इसकी अगर एरिया की बात करते हैं तो लगभग लगभग 880 किलोमीटर स्क्वायर इसका एरिया है और इसके अंदर कुछ लोग भी रहते हैं, पॉपुलेशन भी है जो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी 1 लाख, ठीक है, 1.5 लाख से ज़्यादा ही आपको यहाँ पर इसकी संख्या देखने को मिल जाएगी। तो आज की वीडियो में आपने समझा कि ब्रह्मपुत्र रिवर किस प्रकार से अपने नाम चेंज करती रहती है और इसकी क्या-क्या इंपॉर्टेंस है। Thank you, thank you very much for discussion. अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, thank you very much for discussion.